Hey guys, welcome back to the channel. Channel पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है PREVIOUS YEAR PAPERS की सीरीज में। दोस्तों आज की इस वीडियो में जो हम पेपर डिस्कस करने जा रहे हैं वो है SSC का ग्रेजुएट लेवल पर होने वाला एग्जाम, यानी कि कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जाम। ये टीयर 1 पेपर है जो है 2019 का। ये एग्जाम हुआ था आपका 3 मार्च 2020 को, मॉर्निंग शिफ्ट 10 से 11, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यानी कि सीबीटी बेस्ड टेस्ट। तो आज के इस वीडियो में हम इस एग्जाम के सेक्शन REASONING को करेंगे, बाकी अलग-अलग सेक्शन भी इसी तरीके से चैनल पर अपलोड कर दिए जाएंगे, तो आप वो जी जाकर देख सकते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप लोग हैं इस चैनल पर नए और इसी तरीके से किसी भी कॉम्पिटिटिव गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिल सके, क्योंकि इस चैनल पर मैं आप लोग के लिए बहुत सारे, अ, डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स के PREVIOUS YEAR PAPER लाने की कोशिश करती हूँ, चाहे बैंकिंग हो, रेलवे हो, टीचिंग एग्जाम हो, डिफेंस हो, अ, यूपीएससी, SSC, तो हर एग्जाम को हम यहाँ पर कोशिश करते हैं। शुरू करते हैं वीडियो। पहला क्वेश्चन REASONING का सीरीज बेस्ड है, यानी कि इसमें दिया गया है कि select the set of letter that when sequentially placed in the blanks of the given letter series will complete the series, यानी कि सीरीज कंप्लीट हो जानी चाहिए जब आप इसमें पूरे जो है इन, इनमें से किसी एक ऑप्शन को फिट करेंगे। हालांकि इसमें आंसर दिया हुआ है, तो सीरीज कैसे होती है, जैसे मान लीजिए ए बी सी फिर ए बी सी, तो इस तरीके से ये क्या है, एक टर्म है जो कि बार-बार रिपीट होके क्या बनाएंगी, सीरीज बनाएंगी। ठीक है, तो ठीक इसी तरीके से हमें यहाँ पर करना है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस को आप किस तरीके से कर सकते हैं। अब मान लीजिए के, के के बाद क्या वर्ड आएगा ये तभी पता चल पाएगा जब इस सीरीज में के के बाद कोई और आगे वर्ड हो। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं के के बाद क्या है, के ही है, यानी कि डबल के आएगा। तो यहाँ पे हमारा के होना चाहिए और यहाँ पे हमारा के होना चाहिए, वो सीरीज हमारी कंप्लीट करेगी। तो फर्स्ट और थर्ड लेटर हमारा के जरूर होना चाहिए, तो फर्स्ट और थर्ड लेटर हमारा के इसमें है, तो फोर्थ ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। यानी कि जो हमारी सीरीज बन रही है वो है के के L M M L L M के के एम एम के एल एल के के एल एम एम, इस तरीके से र-, अ, जो, अ, वर्ड है वो डबल रिपीट होके एक सीरीज बना रहा है। ठीक है, तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों डिक्शनरी बेस्ड, यानी कि आपको जो फॉलोइंग वर्ड्स है वो इस ऑर्डर में आपको अरेंज करने हैं कि जैसे कि वो डिक्शनरी में होते हैं कि पहले कौन सा वर्ड आएगा फिर कौन सा और फिर कौन सा, इस तरीके से। तो डिक्शनरी में जो वर्ड अरेंज किए जाते हैं वो होते हैं आपके अल्फाबेटिकली ए बी सी, इस तरीके से इंक्रीजिंग ऑर्डर में जेड तक जाते हैं। तो हम यहाँ पर वर्ड देखते हैं, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता कि कोई वर्ड 2 अक्षर का है, 3 अक्षर का, 4 अक्षर का। हम देखेंगे कि कौन सा वर्ड का जो डिजिट, जो अल्फाबेट है वो पहले आ रहा है, कौन सा बाद में आ रहा है। <clears throat> यहाँ पे अगर हम बात करें तो सबसे पहले आर पहला वर्ड सब में सेम है, सेकंड आई भी सेम है, थर्ड वर्ड की बात करें तो जी भी सब में सेम है। तो आर आई और जी, यहाँ तक हमारा वर्ड जो है सब में सेम है, ठीक है। उसके बाद है हमारा वर्ड देखेंगे आप एच आई एच ओ और एच, यानी कि तीन बार एच है, आई है और ओ है। तो जी के बाद एच आता है, एच हमारा आई और ओ से पहले आता है क्योंकि यहाँ पे ओ है और आई है, तो एच के बाद कौन सा आता है, आई आता है और उसके बाद ओ हमारा लास्ट में आता है। तो इस तरीके से सीरीज होगी। अब हमने यहाँ पर देखा, ठीक है, तो और एच में भी हमारे तीन है, तो तीन में हमें देखना किस तरीके से है, टी है और टी है और टी है, तो तीनों में टी हो गया। नेक्स्ट अल्फाबेट देखेंगे, एल ई और एस है, एल ई और एस है। तो सबसे पहले तो आता है हमारा ई, फिर उसके बाद आता है हमारा एल और उसके बाद हमारा आता है एस, ठीक है, इस तरीके से। तो जहां पे हमारा राइट एच के बाद ई है वो हमारा ई, एच के बाद हमारा ई है वो हमारा पहला है, यानी कि हमारा फर्स्ट जो है ये है। उसके बाद एल वाला सेकंड है, तो एल हमारा ये है, तो ये हमारा सेकंड है। एस हमारा यहाँ है तो ये है। उसके बाद है हमारा आई वाला, जहां पर जी के बाद आई था, तो जी के बाद आई है यहाँ पर, तो ये हमारा फोर्थ हो गया, और जी के बाद ओ वाला ये हमारा फिफ्थ हो गया। तो हमारी जो सीरीज बनेगी वो क्या बनेगी, थ्री वन फाइव टू और four, three one five two four, तो हमारा फोर्थ में है, तो इसलिए हमारा फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर है। इस तरीके से हम डिक्शनरी वाले क्वेश्चंस को सोल्व करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number third. Question number third है दोस्तों हमारा फिगर बेस, यानी कि आपको फिगर बतानी है जो कि रिप्लेस करेगी क्वेश्चन मार्क को। अब ये फिगर बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, इनको कैसे करते हैं, इसमें आपको देखना होता है कि जो अंदर जो भी फिगर दिया वो किस में डायरेक्शन कर रहा है, किस साइड में डायरेक्शन कर रहा है और कितना डायरेक्शन कर रहा है, ठीक है, कितना मूवमेंट उसमें हो रही है, वो एंटी क्लॉकवाइज है, क्लॉकवाइज है, या फिर एक दो तीन स्टेप कितने आगे जा रहा है। सबसे पहले हम एक बॉक्स बना लेते हैं क्योंकि इधर वाला छोटा है, इधर हम लिख नहीं पाएंगे, तो क्या होगी हमारे अकॉर्डिंग आकृति वो हम देखते हैं। सबसे पहले सबसे पहले अगर हम बात करते हैं प्लस के सिग्नल साइन की, तो प्लस जो हमारा साइन है वो इस साइड में डायरेक्शन कर रहा है, ठीक है। प्लस हाफ इधर इसने किया, फिर हाफ इधर किया, तो प्लस का निशान हमारा यहाँ आ गया। इसी में डायरेक्शन करते हुए फिर हाफ और हाफ हमारा प्लस यहाँ पर आ गया, फिर एक हाफ और एक हाफ, यानी कि प्लस का निशान हमारा इस साइड कोने में होगा, तो हमने प्लस का निशान रख दिया है यहाँ पर कि प्लस का निशान यहाँ पर होना चाहिए। अब बात करते हैं हम सर्कल की। सर्कल यहाँ पे हमारा फील्ड है, इस ये सर्कल डायरेक्ट मूवमेंट कर रहा है इस डायरेक्शन में, तो यहाँ से हाफ और हाफ यहाँ पर आ गया सर्कल, फिर इसी तरीके से हाफ और हाफ इधर एक मूव करेगा तो इधर आ गया बीच में, फिर इधर से हाफ और हाफ इधर मूव करेगा तो यहाँ आ गया, तो हमारा सर्कल कहाँ आएगा, यहाँ आएगा। अब सर्कल यहाँ पे फील्ड था, यहाँ पे ब्लैंक है, यहाँ पे फील्ड है, तो यहाँ पे ब्लैंक आएगा, तो ये हमारा एज इट इज बिल्कुल सही है। अब एक और आकृति बच गई है ये इस तरीके की, ठीक है, तो ये हम इसको अगर हम देखेंगे ये है जो चतुर्भुज टाइप आकृति, तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर ये इस डायरेक्शन में मूव कर रही है, ठीक है। तो पहले इस डायरेक्शन में हाफ और हाफ यहाँ पर आ गई, फिर इधर से हाफ और हाफ फिर यहाँ पे आ गई, यहाँ से हाफ और हाफ यहाँ पे आ जाएगी। तो ये आकृति हमारी आ जाएगी इस तरीके से यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे ये ब्लैंक है, यहाँ पे फील्ड है, यहाँ पे ब्लैंक है, यहाँ पे मतलब फील्ड आएगी, तो इसको हम फील्ड कर लेते हैं, ठीक है। तो जहाँ पे भी आपको इस तरीके की ड्राइंग थोड़ी सी एडजस्ट कर लेना, ठीक है। तो जहाँ पे भी आपको ये इस तरीके की आकृति दिखेगी वही हमारा ऑप्शन हो जाएगा। और ये कहाँ पर है हमारी थर्ड में, तो थर्ड हमारा क्या है यहाँ पर राइट आंसर है। Next question number four solution देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर क्या है, तो गिवन पैटर्न दिया हुआ केयरफुली और आपको बताना है कि किस तरीके से क्वेश्चन मार्क जो है रिप्लेस हो जाए। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जैसे 40 है बीच में, आपको प्लस माइनस करके मल्टीप्लाई करके डिवाइड करके अंडर रूट लगा के स्क्वायर स्क्वायर रूट लगा के, ठीक है, क्यूब लगा के, इस तरीके से आपको ट्राई करना है कि सही जो भी आए डिजिट वो किस तरीके से आ रही है। तो यहाँ पर अगर आप बात करें ना तो आठ चिक अड़तालीस होते हैं और फिर माइनस अगर हम आठ कर देंगे यहाँ से तो हमारा चालीस आंसर आ जाता है। सॉल्यूशन आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर लिख लिया है ताकि, क्योंकि अच्छे से लिखा नहीं जाता अगर मैं ये अभी सोल्व करती तो। तो यहाँ पर आप देखेंगे हमने फर्स्ट रो का टर्म और थर्ड रो के टर्म को आपस में मल्टीप्लाई करके थर्ड रो की जो टर्म है वो हमने माइनस कर दी, यानी कि six into eight minus eight, तो अड़तालीस में साठ गए हमारा चालीस आ गया। इसी तरीके से यहाँ पे करेंगे तो 25 गुना 21 और माइनस पच्चीस करेंगे तो 525 में से 25 गए 500 आ गया। तो ठीक इसी तरीके से यहाँ पे करना, चौदह सत्ते अठानवे होते हैं और माइनस सात कर देंगे तो हमारा इक्यानवे राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ए ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि चार वर्ड दिए हुए हैं, उसमें से आपको बताना है कि जो किसी ना किसी तरीके से सेम है और कौन सा अलग है। तो यहाँ पर आप जो तीन वर्ड देख रहे हैं, फेरी है, शिप है, याच है, तो इनका मतलब क्या होता है, एक तरीके की नौका, एक तरीके की जहाज ही होता है। और सबमरीन क्या होता है, पनडुब्बी। तो राइट ऑप्शन यहाँ पे क्या है, फोर्थ, जो कि इन तीनों से अलग है, उनका मतलब जहाज है और इसका मतलब क्या है, पनडुब्बी है। नेक्स्ट जो है करते हैं question number six. Question number six कहता है कि सीक्वेंस जो है फोल्डिंग ए पीस की वो यहाँ पर दी हुई है। एक पेपर लिया, उसको फोल्ड किया और फोल्ड करके उसको काट दिया और जब उसको अनफोल्ड करेंगे तो वो कैसा दिखेगा वो आपको बताना है। पेपर को यहाँ से लिया, सबसे पहले यहाँ पे फोल्ड किया, फिर यहाँ पे फोल्ड किया और फिर यहाँ पे फोल्ड किया, ठीक है। अब याद रखना जिस तरीके से आपने फोल्ड किया अनफोल्ड भी आप उसी तरीके से करेंगे, यानी कि जिस तरीके से आपने उसको मोड़ा खोलेंगे भी उसी तरीके से, राइट। और ये कट मार दिया, यहाँ पे ट्राइंगल बना दिया और यहाँ पे ये बना दिया है हमारा सर्कल। तो एक सेकेंड इसको इरेज कर लेता ताकि आपको दिख जाए, ये रहा, ठीक है। तो अब इसको फोल्ड करेंगे तो क्या होगा, ये एरो इधर है तो मतलब एक तरीके से ये हमारी क्या होगी, कुछ इस तरीके की आकृति बनेगी, राइट। जैसे वाटर इमेज है उस तरीके की हमारी यहाँ पे आकृति बन गई है, इधर ऐसे दिखाई दे रही है, ठीक है। तो अब इसको इधर भी फोल्ड करोगे और उधर भी अनफोल्ड करोगे, जिस तरीके से आपने फोल्ड किया था उसी तरीके से अनफोल्ड करोगे तो क्या होगा, सेम आकृति आपको इधर दिखाई देगी, सेम आकृति आपको इधर दिखाई देगी। तो सेम आकृति क्या है कि यहाँ पे तीन सर्कल ऊपर होंगे, और तीन ट्रायंगल सीधे होंगे ऊपर, तीन ट्रायंगल फिर हमारे फोल्ड होंगे इस तरीके से अपोजिट डायरेक्शन में, और फिर हमारे तीन यहाँ पे ये होंगे इस तरीके से, ठीक है जी। इस तरीके से ये होगा तो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो ये हमारी पिक्चर जहाँ पे भी होगी वो हमारा आंसर हो जाएगा, जो कि हमारा ए ऑप्शन है। तो ए ऑप्शन हमारा यहाँ पर करेक्ट हो गया है। तो आपको जो REASONING होती है, REASONING में बेसिकली आपको कुछ टॉपिक तो बहुत ही ध्यान से देखने हैं, जैसे वाटर इमेज से और आपका जो है एक तरीके वाटर इमेज आता है, एक मिरर इमेज आता है, तो दोनों को कॉन्सेप्ट आप अगर अच्छे से करेंगे तो एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन इसमें से मिल जाते हैं। इसके अलावा सीरीज वाले क्वेश्चंस बहुत सारे मिलते हैं, तो सीरीज वाला या इस नंबर पर अब कौन आएगा, वो आपको ब्लड रिलेशंस वाले चैप्टर, ठीक है, वेन डायग्राम, तो इस तरीके के जो चैप्टर्स होते हैं इसमें से आपको क्वेश्चंस हमेशा मिलते हैं। तो REASONING के इन टॉपिक्स को कुछ आप ध्यान से देखें। आगे हम यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, select the option that is related to third number in the same way as the second number. आपको बताना है कि जो थर्ड नंबर है आपको वो बताना है कि वो ऑप्शन रिलेट करना जहाँ से ये इन दोनों का रिलेशन होगा। रिलेशन कैसा होगा, जैसे कि सेकंड नंबर रिलेट करता है फर्स्ट से और सिक्स्थ नंबर रिलेट करता है फिफ्थ से, इसी तरीके से थर्ड नंबर रिलेट करना चाहिए सेकंड से, ठीक है। तो अगर यहाँ पे हम देखें सीधा सीधा अगर आप देखें तो हमें क्या दिखाई दे रहा है, बारह छिक बहत्तर। अगर हम बहत्तर को बारह से डिवाइड करेंगे तो हमें छह दिखाई दे रहा है, ठीक है, बारह छिक बहत्तर है। लेकिन क्या हम अगर 242 को 22 से डिवाइड करेंगे क्या सिक्स आ रहा है? नहीं, यहाँ पे हमें मिल रहा है इलेवन। तो हमें कुछ इस तरीके का कॉम्बिनेशन बनाना होगा, इस तरीके की इक्वेशन बनानी होगी जो दोनों को सेटिस्फाई करे। तो हमने क्या किया, हमने 12 को मल्टीप्लाई कर दिया 12 बाई टू, तो मतलब 12 बाई टू यानी कि 6, तो बारह छिक बहत्तर आ गया हमारा। और यहाँ पे हमें मिल रहा था 11, तो यहाँ पे हमें किस तरीके से 22 को 11 से गुना करना है, और तो 22 को भी हमने डिवाइड कर दिया 2 से, तो 11 से गुना होकर 242 आ गया। तो ठीक इस तरीके की हमें सीरीज यहाँ पर दे दी, 18 मल्टीप्लाई 18 डिवाइडेड बाई 2, यानी कि वो सीरीज को हम उस सीरीज के आधे से गुणा कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर क्या हुआ, 18 इंटू नाइन नाइन, तो 162 यहाँ पर आपका राइट आंसर सी ऑप्शन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8 क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर 8 है आपका इस तरीके के वेन डायग्राम से रिलेटेड है। तो यहाँ पर वेन डायग्राम में एक तो है कि आप पूरा समझो इसको, पूरा का पूरा पढ़ो, और एक है आप सिर्फ ये पढ़ लो कि पूछा क्या गया है, क्योंकि हमें वही निकालना है। अगर कोई कैलकुलेशन हुई तो कैलकुलेशन करनी पड़ सकती है, अगर डायरेक्टली इतने सारे नंबर्स दे रखे हैं तो इसमें कहीं कैलकुलेशन करने की जरूरत नजर नहीं आ रही है। तो यहाँ पर पूछा गया फीमेल एग्जीक्यूटिव कितनी है, तो यानी कि आपको ये पता होना चाहिए कि इनमें से फीमेल कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, और ये पता होना चाहिए एग्जीक्यूटिव कौन रिप्रेजेंट कर रहा है। तो एक बार क्वेश्चन भी पढ़ लेते हैं। ट्रायंगल रिप्रेजेंट एग्जीक्यूटिव, ट्रायंगल जो है ये ट्रायंगल है, ये हमारा रिप्रेजेंट कर रहा है एग्जीक्यूटिव, ठीक है। एग्जीक्यूटिव तो हमें मिल गया, फीमेल और अगर हमें मिल जाए तो वैसे हमारा क्वेश्चन पूरा हो जाना है।
और सर्कल रिप्रेजेंट फीमेल, और सर्कल रिप्रेजेंट कर रहा है फीमेल। अगर आप देखें ध्यान से तो अगर हमें आगे ना भी स्टेटमेंट पढ़े तो हम आराम से यहाँ पे कर सकते हैं क्वेश्चन, ठीक है। लेकिन ज्यादा कंफ्यूजन बनाने के लिए इतना बड़ा दिया हुआ है तो एक बार हम पढ़ लेते हैं क्या क्वेश्चन है, ठीक है। और रेक्टेंगल जो है वो एमबीए को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, एम से डोनेट कर लेते हैं हम। स्क्वायर रिप्रेजेंट करता है टेक्निकल स्टाफ को, इसको हम टी से डोनेट कर लेते हैं। तो number given in diagram represent the number of person in particular category. किसी कैटेगरी में कितने मेंबर हैं, कितने लोग हैं, वो डायग्राम रिप्रेजेंट कर रहे हैं। हमें देखना है कि फीमेल एग्जीक्यूटिव कितने हैं, यानी कि हमें देखना होगा कि जो फीमेल आकृति है और एग्जीक्यूटिव की जो आकृति है वो दोनों आपस में कहाँ पर मैच कर रहे हैं, कहाँ पर मिक्स कर रहे हैं, कहाँ पर ओवरलैप हो रहे हैं। फीमेल ये है, एग्जीक्यूटिव ये है, तो ये वाला हिस्सा अगर आप देखेंगे ध्यान से तो ये वाला हिस्सा फीमेल भी है और एग्जीक्यूटिव, और यहाँ पर क्या नंबर आपको दिखाई दे रहा है, फाइव। तो हमारा आंसर क्या हो गया, फाइव हो गया। तो कुछ क्वेश्चंस आपको ऐसे भी दिखाई देंगे, जैसे कि एग्जांपल के लिए यही क्वेश्चन है जहाँ पर आपको पूरा क्वेश्चन पढ़ने की जरूरत नहीं होती है, आप आराम से आंसर वैसे भी दे सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Question number nine, which two numbers should be interchange to make the given equation correct? कौन से दो नंबर है जिसको आप इंटरचेंज करोगे तो सही करेक्ट आंसर आएगा। इसमें आप क्या कर सकते हैं, इसमें तो आपको हर एक ऑप्शन फिट करके देखना पड़ेगा, और राइट ऑप्शन यहाँ पर सेवन एंड फोर है, और सेवन फोर को आप करेंगे सोल्व तो इस तरीके से आपका ट्वेंटी is equal to twenty आ जाएगा। ये मैंने आपको यहाँ पर सोल्व करके भी दिखा दिया है। सेवन और फोर का मतलब क्या है, यानी कि जहाँ पर सात है वहाँ पर आप चार लिख दीजिए, जहाँ पर चार आप सात लिख दीजिए। तो नाइन प्लस यहाँ पर सेवन था, मैंने यहाँ पर देखिए फोर लिख दिया है, into five minus eighteen divided by two is equal to three into four. यहाँ पे फोर था तो यहाँ पे मैंने सेवन रख दिया है। अब इस इक्वेशन को आप देख सकते हैं मैंने सोल्व किया है तो twenty is equal to twenty, right left side is equal to right hand side, तो बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पर हो रहा है सेवन एंड फोर को अगर हम चेंज करेंगे तो सही आंसर मिल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following figures is the exact mirror image of the given figure when the mirror is held at the right side. Mirror कहाँ है? मिरर है आपका राइट हैंड साइड पे, ठीक है। मिरर आपका कहाँ है? राइट हैंड साइड पे है, यानी कि यहाँ पे आपका मिरर है। तो इस मिरर में आपको कैसी आकृति दिखाई देगी वो आपको बतानी है। तो इसके लिए आपको ये पता होना चाहिए कि मिरर इमेज में कैसे पिक्चर्स दिखती हैं। तो एक्स तो हमारा एक्स ही दिखेगा, एक्स में तो हमारा कोई चेंज होगा नहीं। ओ है जी, ओ में भी कोई चेंज नहीं होगा। तो लेफ्ट हैंड साइड जो है ये इस तरीके से राइट हैंड साइड दिखेगी। एल हमारा कुछ इस तरीके से दिखेगा, नाइन है तो नाइन हमारा कुछ इस तरीके से दिखेगा अब, है ना। उसके बाद है हमारा के, तो के हमारा उल्टा हो जाएगा इस तरीके से। पी है तो पी हमारा कुछ इस तरीके से दिखेगा। देन टू टी में कोई फर्क पड़ेगा नहीं, एज इट इज. एस में हमारा फर्क पड़ेगा इस तरीके से दिखेगा, और आर भी हमारा इस तरीके से दिखेगा। तो जहाँ पे भी ये दिखेगी मिरर इमेज वही हमारा राइट आंसर है, और हमारा फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर राइट है। Next question.
नेक्स्ट क्वेश्चन करें तो क्वेश्चन नंबर 11 है, यहाँ पर डाइस बेस्ड है, यानी कि दो पोजीशन जो है सेम डाइस की वो दिखाई गई हैं, आपको वो नंबर बताना है जो कि फेस अपोजिट होगा सिक्स के। ये सिक्स तो ऊपर की साइड है, जो यहाँ नीचे की साइड है वहाँ पर क्या होगा वो आपको बताना है। अब ये है डाइस, ठीक है, हमारा क्या है कि five number as it is दिया गया है, मतलब फाइव एज इट इज है तो हमने सिर्फ डाइस को हल्का सा घुमाया है। अगर थ्री नंबर यहाँ है, ये नंबर यहाँ आ गया, यानी कि हमने डाइस को इस तरीके से घुमाया है। तो अगर थ्री नंबर हमारा यहाँ था, ठीक है, थ्री नंबर यहाँ था तो वो यहाँ आ गया, यानी कि जो एक है वो कहाँ चला जाएगा, नीचे चला जाएगा, ठीक है, तो वो सिक्स के अपोजिट में है। और वैसे भी अगर दो नंबर यहाँ पर सेम है तो अलग अलग क्या बचा, वन और सिक्स, तो ये हमारी फेस वैल्यू है, तो वन हमारा यहाँ पर राइट आंसर आ गया अपोजिट का, ठीक है। इसको आप कैलकुलेट करके भी निकाल सकते हो और इसको आप वैसे भी थोड़ा सा दिमाग लगा के देखोगे इस तरह घुमा गया तो वन हमारा नीचे चला गया, तो ये हमारी फेस वैल्यू हो गई है। Next question number twelve, the ratio of present age of Asha and Lata. Lata और आशा की एज का जो रेशो है वो पांच रेशो छह है। तो हमने क्या किया, हमने एज को यहाँ पे मान लिया, हमने एक्स मान लिया, एज को हमने क्या मान लिया यहाँ पर, एक्स हमने मान लिया है, ठीक है, तो ये एक्स है। तो आशा और लता की एज का जो रेशो वो, वो कितना हो गया, फाइव एक्स और सिक्स एक्स, ठीक है। तो डिफरेंस जो है दोनों की एज का वो है हमारा सिक्स, यानी कि लता में से आशा माइनस करेंगे तो सिक्स आ जाएगा, इनकी एज माइनस करेंगे। आशा में से लता माइनस क्यों नहीं, क्योंकि फाइव छोटा है सिक्स बड़ा है, तो बड़े में से छोटा घटाएंगे तो लता की एज ज्यादा है, तो लता की एज माइनस आशा की एज अगर हम करेंगे तो सिक्स आ जाएगा। मतलब क्या कह रहा है कि सिक्स एक्स में से अगर मैंने फाइव एक्स माइनस किया तो हमारा सिक्स होगा, तो सिक्स में से फाइव गया, वन एक्स बचा, तो एक्स की वैल्यू हमारी कितनी आ गई यहाँ पर, छह आ गई, ठीक है। तो हमें एज पता चल गई, तो एज जो हमने एक्स माना था वो हमारा आ गया सिक्स। अब आप एज आराम से बता सकते हो क्योंकि इसने बताया था फाइव एक्स और सिक्स एक्स, तो आशा की एज कितनी होगी, पांच छिका तीस हो गई, है ना, और लता की एज कितनी है, छह छिका बयालीस हो गई, ठीक है। लेकिन हमें क्या आंसर, आंसर क्या बताना है, क्या पूछा गया क्वेश्चन में, what will be the Lata's age after five years. Lata की एज अब आपको बतानी है पांच साल के बाद, तो लता की एज थी हमारी सिक्स एक्स, उसमें हम कर देंगे फाइव प्लस, और एक्स की वैल्यू हमारी सिक्स, तो छह छिक छत्तीस प्लस पांच कितना हो गया आपका इकतालीस, तो इकतालीस आंसर, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट है जी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कहता है कि स्टेटमेंट पढ़नी है आपने और कंक्लूजन बताना है आपने केयरफुली। एज्यूम करना है कि जो इंफॉर्मेशन दी गई है स्टेटमेंट में वो ट्रू है, even if it appear to be variance with commonly known facts. चाहे बाहर की दुनिया में जो आप मानते हो उससे बिल्कुल अलग है, लेकिन फिर भी आपने मानना कि जो स्टेटमेंट दी गई है वो बिल्कुल सही है। होता भी तो यही है ना REASONING में, जब भी आपकी कुछ दिए जाते हैं ये स्टेटमेंट है तो आपको क्या करना, आंख बंद करके उस पर भरोसा करना है, जो क्वेश्चन में दी गई बस वही सही है। तो which of the given conclusion logically known from the statement, क्या कंक्लूजन निकाला जा सकता है वो आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन क्या कहता है।
स्टेटमेंट है देखो यहाँ पे some animals are elephant, some animals, मैंने ये एक ड्रॉ किया, ये है एनिमल, फिर सम एनिमल्स यानी कि कुछ इसमें से मैंने ड्रॉ किया और यहाँ पे बन गया हमारा एलिफेंट। सेम इसी वे में मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया, एक हो गया हमारा एनिमल, सम एनिमल्स, ठीक है, और सम एनिमल्स में से सम एनिमल्स क्या है, एलिफेंट है, ये हो गया। तो सम एनिमल्स आर एलिफेंट, ये भी सही है, ये भी सही है, क्योंकि पिक्चर सेम है, राइट। अब दूसरी स्टेटमेंट क्या कहती है कि some elements are tiger, some elephants are tiger, कुछ जो हाथी हैं वो आपके चीते हैं। अगर मैं ये बोलूं कि कुछ जो ये हाथी हैं इसमें से कुछ चीते हैं, ये भी करेक्ट है क्योंकि स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग ये करेक्ट है। लेकिन इसी सर्कल को मैं इधर भी तो ड्रॉ कर सकती हूँ, है ना, तो मैंने इसको इधर ड्रॉ कर दिया। अब क्या हो गया, अब कुछ हाथी कुछ टाइगर तो हैं, लेकिन कुछ एनिमल भी कुछ टाइगर हो गए, है ना, और इसके अकॉर्डिंग दोनों की दोनों पिक्चर सही हैं। तो कई बार जरूरी नहीं है कि एक क्वेश्चन में एक ही वेन डायग्राम बने, एक से ज्यादा भी बन सकते हैं, जैसे कि एग्जांपल के लिए यहाँ पर बन रहे हैं, ठीक है। अब कंक्लूजन क्या है, ये कहता है कि सम एनिमल्स आर टाइगर। अगर सम एनिमल्स आर टाइगर मैं इस पिक्चर से देखूं तो बिल्कुल सही है जी, कुछ एनिमल कुछ टाइगर है, है ना। लेकिन अगर मैं यही इसी पिक्चर से देखती हूँ कि सम एनिमल्स आर टाइगर, तो ये तो कहेगा नहीं, क्योंकि सिर्फ हाथी ही टाइगर है, एनिमल टाइगर नहीं है इस पिक्चर के अकॉर्डिंग। तो एक स्टेटमेंट यहाँ पर ठीक है और एक स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है। अब दूसरी स्टेटमेंट देखते हैं, no tiger is an element. अब ये कह रहा है कि कोई भी टाइगर एलिमेंट नहीं है, यहाँ पे कोई भी टाइगर एलिमेंट नहीं है, ये गलत हो जाता है क्योंकि ये वाले जो टाइगर है वो एनिमल है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे बात करूँ कि टाइगर एनिमल नहीं है, तो कोई भी टाइगर एनिमल नहीं है, बिल्कुल सही है। तो यानी कि अगर मैं इन दो पिक्चरों की बात कर रही हूँ तो इनमें से एक टाइम पे एक ही करेक्ट हो रही है, या तो ए स्टेटमेंट फर्स्ट स्टेटमेंट ठीक है या दूसरी स्टेटमेंट ठीक है, क्योंकि यहाँ पे पहली ठीक है हमारी और यहाँ पे हमारी दूसरी ठीक है। तो आइदर कंक्लूजन वन और टू फॉलोज, तो हमारा फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं फोर्टीन। फोर्टीन में दोस्तों दिया गया है कि, कि कोई लैंग्वेज है उसमें हार्वेस्ट है आपका इस तरीके से कोडेड है बाईस इक्कीस सात चौबीस बीस तीन दस, और फार्मर को किस तरीके से कोड करना है। अगर हम एच को बाईस निकालें तो किसी तरीके से निकलेगा A B C D E F G H, H मेरा आता है आठवें नंबर पे, और अगर मैं छब्बीस में से आठ माइनस करूँ तो किसी भी तरीके से बाईस नहीं जाएगा। यानी कि अल्फाबेट को अगर मैं एक से शुरू कर दूँ एक वर्ड को, या फिर ए अल्फाबेट को मैं छब्बीस से शुरू करूँ तो भी किसी भी तरीके से एच मेरा बाईस नहीं आएगा। तो इसमें क्या तरीका अपनाया गया है वो मैं आपको यहाँ पर दिखा देती हूँ, मैंने सोल्व किया है, ये रहा। तो हार्वेस्ट में ये कोडेड दी गई है, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना है, एच में क्या है, एच प्लस में फोर्टीन करेंगे तो हमारा आ जाता है ट्वेंटी टू। अब ये बोलेंगे एच है, एच में चौदह जोड़ने से बाईस कैसे आ गया जी, A B C D E F G H, H हमारा सातवें नंबर पर आता है, तो मैं ले रही हूँ अल्फाबेटिकली, तो चौदह में सात जोड़ने से बाईस आ गया। इसी तरीके से ए की वैल्यू एक, एक वन होती है तो बीस में एक जोड़ने से इक्कीस आ गया।
तो इसी तरीके से आप इसको सोल्व करेंगे तो ये इक्वेशन आपके पास आ जाएगी और ठीक इसी तरीके से आपको यहाँ पर सोल्व करनी है, ठीक है, राइट। यानी कि क्या करना है आपको, जो मैंने आपको बताया यहाँ पर इसी तरीके से आपको यहाँ पर plus fourteen, plus twenty, minus eleven, plus two, minus sixteen इस तरीके से, तो फार्मर वाला हमारा ये ऑप्शन राइट आ जाएगा जो है हमारा थर्ड ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है कि आपको क्या करना है, प्लस के साइन को माइनस कर देना है और सिक्स को सात से इंटरचेंज कर देना है। इंटरचेंज का मतलब समझो और चेंज का मतलब समझो। चेंज अगर आपको दिया हुआ है, अगर यहाँ पे बोला जाता कि प्लस साइन को चेंज विद माइनस, तो चेंज कर दो माइनस में, तो क्या होता, जहां जहां प्लस होता वहां वहां माइनस लगा देते। लेकिन यहाँ पर क्या गया, इंटरचेंज, यानी कि जहां पर प्लस है वहां पर तो आपने माइनस लगाना है, लेकिन जहां पर माइनस है वहां पे आपने प्लस भी लगाना है, इंटरचेंज करना है, ठीक है। ठीक इसी तरीके से सिक्स इंटरचेंज है सेवन के साथ, यानी कि जहां पे छह वहां पे आपने सात लिखना है और जहां पे सात है वहां पे आपने छह भी लिखना है। तो आपको बताने की कौन सी इक्वेशन करेक्ट होगी। तो यहाँ पे हर एक इक्वेशन में आप ऐसा करके देखेंगे उसी तरीके से आंसर निकलेगा। तो फोर्थ ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट आ रहा है। तो देखिए मैंने क्या किया है, सिक्स को सेवन, सेवन को सिक्स, यानी कि सड़सठ का बन जाएगा हमारा छिहत्तर, और इसी तरीके से छिहत्तर का हमारा बन गया सड़सठ, माइनस फोर्टी थ्री, क्योंकि फोर थ्री को कहीं चेंज नहीं करना था, यहाँ पे माइनस था मैंने प्लस कर दिया, प्लस था तो यहाँ पे माइनस कर दिया। इसको आप प्लस करेंगे सेवेंटी सिक्स प्लस सिक्सटी सेवन को वन फोर्टी थ्री होता है, माइनस कर दीजिए 43 को तो आपका 100 हो जाएगा। तो ये आपकी इक्वेशन सेटिस्फाई हो गई है, left hand side is equal to right hand side, तो फोर्थ आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट कीजिए 16। 16 क्या कहता है, select the number that can replace the question mark in the following series. आपको वो नंबर पता लगाना है जहां पर ये क्वेश्चन मार्क जो लगा है वहां पर कौन सा नंबर आएगा। ऐसे में आप क्या करके देखते हो, प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन डिवाइड, ठीक है, सब आप सारे रूल अपना दोगे। तो मैं सबसे पहले क्या करूंगी, मुझे दिख रहा है कि यहाँ पर ये बढ़ते हुए क्रम में है, बढ़ते हुए क्रम में यानी कि मैं सबसे पहले माइनस लगा के देख लूंगी। तो 21 में से 17 मैंने माइनस किए तो कितने आ गए, 4। 30 में से 21 माइनस किया तो 9, 46 में से 31 माइनस किया तो 16 और इकहत्तर में से 46 माइनस किया तो 25। यानी कि अगर मैं सिंपल सी कहूँ 17 में 4 जोड़ूंगी तो 21 आ जाएगा, 21 में 9 जोड़ूंगी तो इस तरीके से 30 आ जाएगा, 30 में मैं 16 जोड़ूंगी तो 46, 46 में क्या 25 जोड़ूंगी तो 71। और ये क्या है, 4 9 16 25 36, क्या है ये, 4 मेरा 2 का स्क्वायर है, 9 मेरा 3 का स्क्वायर है, 16 मेरा 4 का स्क्वायर है, 25 मेरा 5 का स्क्वायर है। तो अगला कौन सा जोड़ना मुझे, 6 का स्क्वायर। तो इकहत्तर में अगर मैंने 36 जोड़ा तो कितना आ गया मेरा आंसर, 107, 107। तो हमारा राइट ऑप्शन कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन राइट हो गया।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। आपको बताना है कि इस फिगर में कितने ट्रायंगल हैं। ट्रायंगल आपको बताने हैं। ट्रायंगल आपको पता ही है, ठीक है, कौन से होते हैं, ये आपको दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर सभी ट्रायंगल ही हैं। यहाँ पे स्क्वायर कहीं आपको स्क्वायर इस तरीके से जहाँ पे चारों भुजाएँ बराबर हो और रेक्टेंगल इस तरीके से जहाँ पे लंबाई और चौड़ाई, लंबाई ज्यादा और चौड़ाई कम है, ठीक है, इस तरीके से है। तो यहाँ पर आप काउंट करेंगे तो कितने हैं, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve, बारह तो सिंपल हो गए जी, बारह हो गए, ठीक है। अब तेरह, चौदह और पंद्रह, तीन और मैंने जोड़ दिए तो कितने हो गए, पंद्रह यहाँ पर हो गए, ठीक है। अब मुझे देखना है इन इंटरचेंज में कितने, पंद्रह, तो यहाँ पर हम करेंगे तो सोलह, यहाँ पर करेंगे तो सत्रह, इसी तरीके से इस वाले को मापेंगे तो अठारह और इस तरीके से इस वाले को मापेंगे तो उन्नीस, यहाँ पे भी इस तरीके से बीस, फिर इसको इक्कीस, फिर इसको बाईस, फिर इसको तेईस, फिर इसको चौबीस, इस तरीके से आप टोटल करेंगे तो ये थर्टी थ्री हो जाएँगे और आपका ऑप्शन यहाँ पर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन जो आपका यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन। एटीन कहता है आपको वो ऑप्शन बताना है, select the option in which the numbers are related in the same way as the numbers in given set. जो सेम सेट में आपका रिलेशन है, जो तीन ये दिए हुए हैं, इन तीन का जो रिलेशन है वो भी इनमें से कोई एक ऐसी सीरीज है जिनका रिलेशन आपस में सेम है। तो यहाँ पर भी सेम मुझे बढ़ते हुए क्रम में दिखाई दे रहा है, तो वो बोला बहुत छोटा सा डिफरेंस है तो मैं माइनस करके देख लूँगी। तो मैंने क्या किया, 278 में से माइनस किया, 269 मेरा आ गया 9, फिर 296 में से मैंने माइनस किया, 278 मेरे पास आ गया 18। तो यहाँ पर भी जो टर्म 9 और 18 के डिफरेंस पे होगी वही हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो फर्स्ट सीरीज पे ही अगर आप देखेंगे 322 में से 313 गए, 312 गए, सॉरी 13 गए तो 9 आ गया, और 340 में से 322 गए तो हमारा 18 आ गया। तो हमारा ऑप्शन जो ए है वो हमारा यहाँ पर करेक्ट हो गया है। Next question is question number 19। 19 क्या कहता है, select the option that is related to the third word in the same way as the second word is related to the first word. आपको ऐसे बताना है कि चौथा जो यहाँ पर ऑप्शन आएगा वो थर्ड से उसी तरीके से रिलेट करेगा जैसे कि सेकंड वाला रिलेट कर रहा है फर्स्ट से। फर्स्ट क्या है, मेडिसिन डिसीज, यानी कि कोई रोग होता है, कोई डिजीज होता है तो हम क्या देते हैं, मेडिसिन देते हैं। तो इसी तरीके से खाना हम कब देते हैं, जब भूख लगती है, भूख लगने पे खाना देंगे तो हमारा भूख यानी कि हंगर, थर्ड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है आपका ब्लड रिलेशन से। Amit is brother of Sonia, Jyoti is sister of Nikita, Sonia is daughter of Satish father, Nikita is daughter of Kavindra, Jyoti is mother of Amit, Mukesh is Nikita's only sister husband, how is Satish related to Kavindra. इस तरीके से आपने निकालना है जी। अब इसमें बहुत ही लंबी स्टेटमेंट है, आंसर ग्रैंडसन दिया हुआ है।
निकालने की कोशिश करते हैं करते हैं यहाँ पे अगर पूरा यहाँ पे सोल्व कर पाई मैं, आपको मेरी ड्राइंग से समझ आ गया तो। ब्लड रेशियो में आपको क्या याद रखना पड़ता है कि आप अपने अकॉर्डिंग नहीं मानोगे। जैसे कि स्टेटमेंट है, Amit is brother of Sonia, ये बोल रहा है अमित जो है ए से रिप्रेजेंट कर लेते हैं, ये सोनिया का भाई है। मैं यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रही हूँ ये मेल के लिए बॉक्स और ये सर्कल फीमेल के लिए, तो ये मैं रिप्रेजेंट कर रही हूँ फीमेल और इसको रिप्रेजेंट कर रही हूँ मैं मेल। ये बोल रहे Amit is brother of Sonia, तो मैं अमित को ऐसे सर्कल में डाल देती हूँ। इसका मतलब क्या है, ये लड़का है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अमित अगर सोनिया का भाई है तो सोनिया लड़की है। जब तक हमें स्टेटमेंट में नहीं बताया जाएगा कि वो लड़की है, हम नहीं मानेंगे कि वो लड़की है, ठीक है। हमें बाहरी दुनिया से कोई लेना देना नहीं है कि बाहर सोनिया अगर लड़की होती है तो अंदर क्वेश्चन में भी सोनिया लड़की है, तो हम ऐसा बिल्कुल भी नहीं करते हैं, ठीक है। तो वो आपको ध्यान रखना है। अब मैं यहाँ पर एक और रिलेशन आएँगे, यहाँ पे मैं जो ब्रदर और सिस्टर का रिलेशन है उसको मैं रिप्रेजेंट कर रही हूँ सिंगल लाइन से, जबकि डबल लाइन से मैं रिप्रेजेंट करूँगी अगर कोई हस्बैंड वाइफ का रिलेशन आता है तो, ठीक है। आपको समझने में आसानी होगी। तो ये स्टेटमेंट का सार होगा। यहाँ सब आपको समझ आ रहा है ए क्या है, लड़का है, अमित ब्रदर है सोनिया का, ठीक है। नेक्स्ट स्टेटमेंट है Jyoti is sister of Nikita, ठीक है। अभी के लिए इसको छोड़ देते हैं इस वाली टर्म को, क्योंकि आगे सोनिया से रिलेटेड है। Sonia is daughter of Satish father, Satish के फादर की डॉटर है, ये तो मेरी होगी सोनिया। यहाँ पे सतीश है, ठीक है, सतीश के फादर हैं, उनकी डॉटर है, यानी कि सतीश के फादर की डॉटर, यानी कि इसकी भी तो बहन हुई, मतलब भाई बहन जो भी है आपस में, तो मैंने ये रिप्रेजेंट कर दिया। अब कह रहा है कि जो निकिता है वो डॉटर है कविंदर की, निकिता है ये डॉटर है, ये सोनिया भी डॉटर थी तो मैंने इसको भी रिप्रेजेंट कर लेते हैं। निकिता डॉटर है किसकी, कविंदर की। अब कविंदर कौन है, माँ है इसकी, फादर है इसकी, वो देखेंगे। और यहाँ पे एक स्टेटमेंट थी Jyoti sister of Nikita, Jyoti है ये भी सिस्टर है निकिता की, ये मैंने यहाँ पे रिप्रेजेंट कर लिया है, ठीक है। अब Jyoti is mother of Amit, Amit की मदर है ज्योति, ज्योति अमित की मदर है। अगर मैं बोलूं कि ठीक है ज्योति अमित की मदर है, तो यानी कि इसके फादर तो ये थे, तो ज्योति यहाँ पे होनी चाहिए। ज्योति क्या है, ज्योति मदर है अमित की, ठीक है। यानी कि यहाँ पे एन निकिता इसकी वो है बहन, और ये किसके थे, कविंदर के बच्चे, ठीक है। अब क्या है, Jyoti is mother of Amit हो गया, Jyoti is mother of Amit है। Mukesh is Nikita's only sister husband, Mukesh Nikita, Nikita की ओनली बहन का हस्बैंड है, ठीक है। कौन है? मुकेश। ये फादर जो हमने रिप्रेजेंट किया था, अब यहाँ पे एक नाम हमें मिल गया, ये है Mukesh. How is Satish related to Kavinder? Satish कहाँ है? सतीश यहाँ पर है। तो ये कविंदर का क्या लगा वो आपको बताना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे brother, son in law, grandson और सन। तो कविंदर तो यहाँ है थर्ड जनरेशन, ये थर्ड जनरेशन पे, ये हमारा फर्स्ट जनरेशन पे है। ये क्या है, मतलब दादा या दादी है, तो इसका ये ग्रैंड सन या ग्रैंड डॉटर है, क्योंकि यहाँ पर सतीश के लिए अभी भी कोई जेंडर आइडेंटिफाई नहीं हुआ है। लेकिन अगर आप ऑप्शन में देखेंगे तो ना तो वहाँ ग्रैंड डॉटर है और कुछ इस तरीके का नहीं है, तो सिर्फ क्या है, ग्रैंड सन है, तो हमारा थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगर यहाँ पे ये होता ग्रैंड सन, ग्रैंड डॉटर और थर्ड ऑप्शन होता ग्रैंड डॉटर और ग्रैंड सन, तो हम थर्ड पे क्लिक करते। लेकिन यहाँ पे क्योंकि ग्रैंड डॉटर नहीं दिए गए, कोई कंफ्यूजन नहीं है, तो इसलिए हमने कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट है, ग्रैंड सन। थोड़ा सा मैंने समझाने की कोशिश की है, अपने कॉपी पे बनाना समझ आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 21, Select the option in which word share the same relationship as shared by the given pair of words. Same relationship हो, जैसे क्लॉक टाइम, यानी कि क्लॉक क्या बताता है, घड़ी क्या बताती है, समय बताती है। इसी तरीके से एमीटर क्या है, करंट, ठीक है, करंट के लिए तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। Next question, question number 22। तो द फिगर आपको बतानी है जिसमें कि ये एम्बेडेड हो, रोटेशन इज नॉट अलाउड, यानी कि ये जो ऐसे पिक्चर दी गई है ऐसे की ऐसे होनी चाहिए, ऐसे नहीं ऐसे कहीं हो, तो रोटेशन इज नॉट अलाउड ये स्पेसिफाई किया है। और एम्बेडेड हो यानी कि किसी ना किसी आकृति में ये निहित होगी। तो यहाँ पर तो आपको कोई ऐसी पिक्चर नहीं दिख रही है जो ऐसे करके ऐसे हो, क्योंकि सब सीधी लाइन है, तो फर्स्ट ऑप्शन में तो नहीं है। सेकंड ऑप्शन में लाइन टेढ़ी कोई नहीं है, यहाँ पे भी नहीं है। थर्ड में अगर मैं बात करूं तो लाइन टेढ़ी है लेकिन आगे ऊपर नहीं मैच कर रही, क्योंकि हमें ये वाली लाइन देखनी है, तो यहाँ पे कहीं मैच नहीं कर रही इस तरीके से, तो ये भी नहीं है। फोर्थ में यहाँ पर है, यहाँ पर आप देखेंगे तो ये देखिए ये यहाँ पर निहित है, तो फोर्थ ऑप्शन हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23, चार लेटर का क्लस्टर जो है वो दिया गया है, उसमें से तीन सेम है, किसी ना किसी तरीके से आपको बताना है कि अलग कौन सा है, ओड लेटर क्लस्टर कौन सा है। तो यहाँ पर आपको देखना होगा कि कौन कितने डिफरेंस में वर्ड बना रहा है। जैसे कि मैं डी डब्ल्यू आई आर की बात करूं तो डी से आई मुझे नजदीक लग रहा है, तो मैं डी आई वाला कॉम्बिनेशन देख लेती हूँ कैसे है। डी के बाद क्या आता है, E F G H I, यानी कि पांचवें नंबर पर। अगर डी में मैं प्लस फाइव कर रही हूँ तो मेरे पास आई आ रहा है, ठीक है। एन, एन में अगर मैं प्लस फाइव करूँ तो यानी कि O P Q R S plus five पे आ रहा है, तो ये मेरा सेम है। अगर मैं एफ में प्लस फाइव करूं, G H I J K L M एक sorry sorry G H I J K, यहाँ पे भी प्लस फाइव में आ रहा है, और बी के साथ C D E F G यहाँ पे भी प्लस फाइव में आ रहा है। तो ये वाला तो रूल मेरा सही काम कर गया। अब डब्ल्यू आर वाला रूल देखते हैं हम। डब्ल्यू के बाद क्या आता है, R S T U V W पांच, यानी कि आर से मैं इस साइड देख रही हूँ। अब एच से देखूं तो आई जे के एल एम, ये भी इस तरीके से प्लस फाइव है। यहाँ पे देखूं तो U V W X Y, तो यहाँ पे भी प्लस फाइव है। लेकिन ओ से वी में देखना है मुझे क्या है, ओ के बाद P Q R S T U V, ये ओ से प्लस सेवन पे आ रही है, तो यहाँ पे ये सेटिस्फाई नहीं करती है, तो हमारा थर्ड ऑप्शन करेक्ट है। प्लस फाइव कैसे देखते हैं, आई होप आपको समझ आ गया होगा। जैसे कि ए है और मैं कहूँ इसके बाद कोई वर्ड आ रहा है डी, तो यानी कि बी है इसके पास और सी है, यानी कि ए में मैंने अगर प्लस टू किया तो मेरा यहाँ पर डी आ रहा है। तो इस तरीके से आप कॉम्बिनेशन देख लेंगे अपने according. Next question, question number twenty four, कोई लैंग्वेज है जिसमें कि वार्डरोब को इस तरीके से लिखा जाता है, एक्यूरेट को कैसे लिखा जाएगा वो आपको बताना है। अगर मैं डब्लू को देखूं वाई या फिर ए को मैंने देखा एक्स, ठीक है, यहाँ पे आर आर मेरा दो बार है, थर्ड वर्ड और फिफ्थ वर्ड, लेकिन थर्ड वर्ड पे वी है और फिफ्थ मेरा एक्स है, यानी कि ऐसे सिंपल तो नहीं हो सकता कि आर का रिप्रेजेंट ये है, तो इस तरीके से तो नहीं है, यानी कि मुझे कुछ ना कुछ कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। अब डब्ल्यू को मैं देखूं तो एक्स के बाद वाई यानी कि प्लस टू, ए के बाद फिर मेरा माइनस में है क्योंकि जेड वाई एक्स इस तरीके से माइनस थ्री, तो आप देखेंगे तो ये सीरीज बन जाएगी प्लस टू फिर माइनस थ्री प्लस फोर फाइव, मतलब two three four five six seven eight nine, लेकिन एक प्लस एक माइनस एक प्लस एक माइनस। और इसी तरीके से अगर मैं इसको यहाँ पर निकालूंगी तो राइट आंसर मेरा आ जाएगा सी ऑप्शन, तो सी ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट है। इस सीरीज का last question twenty five, select the letter cluster that can replace the question mark in the following series. अब आपको बताना है कि यहाँ पे जो इस क्वेश्चन मार्क की जगह नंबर आएगा वो। अब यहाँ पे इस तरीके से हम देखेंगे कि पहली सीरीज पे कितना डिफरेंस हो रहा है। जैसे सी था, उसके बाद D E F G H, मेरा प्लस फाइव पे एच आ रहा है, तो एच के बाद मैं यहाँ पर एम तक क्या, क्या करना पड़ रहा है, आई जे के एल एम, यहाँ पे भी प्लस फाइव, एम के बाद N O P Q R plus five, तो आर क्या plus five, S T U V W, तो मेरा पहला अक्षर होना चाहिए डब्ल्यू, ठीक है। एक्स के बाद यहाँ पे माइनस में जा रहा है, ठीक है, यानी कि ओ से P Q R S T U V W X, यानी कि इससे दो पहले, यानी कि एम एन ओ, तो एम से पहले क्या आता है L J K L M N O, तो यहाँ पर एल आना चाहिए। अब इधर मैं देखूं तो इधर इंक्रीजिंग ऑर्डर में है, यानी कि बी के बाद आ, क्या आ रहा है यहाँ पर? C D E F G H I plus seven plus seven plus seven करके आएंगे तो यहाँ पे लास्ट आ जाएगा आपका डी, तो राइट ऑप्शन आपका डब्ल्यू एल डी। तो इस तरीके से हमारा SSC REASONING का पोर्शन यहाँ पर कंप्लीट होता है। आई होप आपको समझ आया होगा, मैंने आपको पूरी समझाने की कोशिश की है। सॉल्यूशन मैंने यहाँ पर आपके लिए नोट डाउन भी किया ताकि आपको क्लियरली समझ आए, और कहीं कहीं पे मैंने इस तरीके से आपको समझाने की कोशिश की है ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। यहाँ पे हमने REASONING कंप्लीट कर ली है। इसके अलावा बाकी अगर आप देखेंगे REASONING के अलावा बाकी सभी सेक्शन भी धीरे-धीरे इस चैनल पर आपको मिल जाएंगे, आप वो भी जाकर जरूर देखें। और अगर आप किसी और कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, किसी और पेपर को आप चाहते हैं PREVIOUS YEAR का, वो भी आप मुझे बता सकते हैं नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में, वहां पर मैं आप लोग के लिए जल्दी वो भी अपलोड कर दूंगी। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। तब तक बने रहिएगा चैनल पर। चैनल को अगर अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कुछ नहीं करना है। लाल कलर के बटन सब्सक्राइब पर क्लिक करना है और आपको बेल आइकन को प्रेस कर लेना है ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। तो thank you so much, bye bye, take care, thank you so much and all the best for exams.